Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करेंगे लाभ हानि के प्रश्नों की। लाभ हानि बहुत अच्छा चैप्टर है, आपको मालूम है कि सभी एग्जाम्स में लाभ हानि के प्रश्न पूछे जाते हैं, तो पूरा वीडियो देखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, एक पुस्तक का मूल्य पांच सौ रुपये है तथा उसका विक्रय मूल्य तीन सौ रुपये है, तो दुकानदार को कितने प्रतिशत की हानि हुई? भाई कोई दुकानदार है, उसका पुस्तक का मूल्य पांच सौ रुपये है और विक्रय मूल्य तीन सौ, मतलब पांच सौ की चीज को तीन सौ में बेच दिया। भाई पांच सौ की चीज को तीन सौ में बेच दिया तो हानि तो होगा ही होगा, ठीक है। तो कितने का हानि हो रहा है वही पूछ रहा है। तो हानि प्रतिशत हमें निकालना है। हानि प्रतिशत कैसे निकालेंगे? हानि बटे में क्रय मूल्य, ठीक है, बटे में क्रय मूल्य गुने सौ, ठीक है। हानि निकालनी है। हानि कितनी की हुई भाई? पांच सौ की चीज को तीन सौ में बेचा, दो सौ की हानि है, तो दो सौ की हानि है, दो सौ लिख लो, बटे में क्रय मूल्य। क्रय मूल्य दोस्तों कितना था? पांच सौ रुपया था, पांच सौ लिख लो, गुने सौ, ठीक है। अब देखिए सौ से पांच सौ कटेगा पांच बार में, ठीक है, और पांच से कटाऊंगा इसको तो पांच चौके बीस और एक जीरो चालीस, तो आपका ये कितना निकल के आया? चालीस परसेंट निकल के आया। तो हानि का जो प्रतिशत है वो कितना है? वो है आपका चालीस परसेंट। चालीस परसेंट है डी ऑप्शन में। ये आपके प्रश्न का सही जवाब है। बात क्लियर हो गई है? अच्छे से प्रश्न सभी की समझ में आ गया होगा, किसी को भी कोई समस्या नहीं होगी। देखिए ऐसे भी निकाल लिया प्रश्न, कुछ बच्चे निकालने का देखिए अलग तरीका भी होता है। कितने की हानि है भैया? देखिए यहाँ पर पांच सौ की चीज थी, पांच सौ की चीज को तीन सौ में बेच दिया, पांच सौ की चीज को तीन सौ में बेच दिया, कितने का नुकसान? दो सौ का नुकसान। कितने पर नुकसान हो चाहे फायदा हो, क्रय मूल्य पर निकलता है, क्रय मूल्य पांच सौ रुपया है, ठीक है, प्रतिशत के लिए सौ, सौ से ये कट गया पांच बार में और पांच से कट जाएगा चालीस बार में, खत्म प्रश्न। ऐसे भी कर लो चाहे ऐसे कर लो, एक ही बात है, ठीक है। अब हम देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, एक घड़ी को दो सौ रुपए में बेचने पर बीस परसेंट की हानि होती है तो घड़ी का क्रय मूल्य क्या है? देखिए जो भी घड़ी का क्रय मूल्य होगा वो अपने आप में सौ परसेंट होगा। जो भी क्रय मूल्य हो, एक हजार, दो हजार, बारह सौ, तेरह सौ, जो भी होगा वो अपने आप में सौ परसेंट रहेगा। सौ परसेंट में क्या हुआ, उसने बीस परसेंट की हानि पर घड़ी को बेच दिया। बीस परसेंट, सौ परसेंट की चीज को उसने बीस परसेंट की हानि पर बेचा, ठीक है, बीस परसेंट की हानि होती है उसे, ठीक है। अब सौ परसेंट की सामान को वो बीस परसेंट की हानि पर बेचेगा तो इसका मतलब कितने बेच रहा है वो? अस्सी परसेंट में बेच रहा है, ठीक है, अस्सी परसेंट में बेच रहा है। अब यहां पर देखिए, एक घड़ी को दो सौ रुपए में बेचने पर कितने रुपए में? दो सौ रुपए में। घड़ी को कितने बेच रहा है? दो सौ रुपए में बेच रहा है। यहां घड़ी को कितने बेच रहा है? अस्सी परसेंट में। भाई दो सौ के नुकसान पर बेच रहा है तो अस्सी परसेंट में बेच रहा है। यहां दो सौ रुपए में बेच रहा है, यहां अस्सी परसेंट में बेच रहा है, तो अस्सी परसेंट का मान दो सौ के बराबर हो जाएगा। भाई ये बराबर ही तो है, ये दो सौ रुपए में बेच रहा है, ये अस्सी परसेंट में बेच रहा है, तो अस्सी परसेंट दो सौ के बराबर हो गया। अस्सी परसेंट का मान जब दो सौ के बराबर है तो आपसे क्या पूछ रहा है? क्रय मूल्य। क्रय मूल्य मतलब सौ परसेंट का मान, मतलब हंड्रेड परसेंट का मान आपको निकालना है। तो कैसे निकालेंगे? ये दो सौ है, बटे में कितना आ जाएगा ये अस्सी, और सौ परसेंट का मान निकालना तो सौ से गुना। क्लियर? अभी आ जाएगा आंसर। देखिए इसे मैं कटा दूंगा, इसे मैं कटा दूंगा दोस्तों। देखिए चालीस से ये भी कटेगा पांच बार में, और चालीस से ये कटेगा दो बार में, ठीक है। और दो से सौ कटेगा पचास बार में, पांच का गुना कर दूंगा पचास से तो ये आ जाएगा दो सौ पचास। दो सौ पचास आ गया। सी ऑप्शन आपका प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा। आसानी से क्लियर हुआ। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, एक कुर्सी को सात सौ रुपए में बेचने पर चालीस परसेंट का लाभ होता है तो वस्तु का क्रय मूल्य क्या है? भाई जो भी वस्तु का क्रय मूल्य होगा वो सौ परसेंट होगा, ये बात आप अपने दिमाग में सेट कर लीजिए। और सौ परसेंट के सामान को क्या है, उसने चालीस परसेंट के लाभ पर बेचा है। भाई सौ की चीज को वो चालीस के लाभ पर बेच रहा है, चालीस परसेंट के लाभ पर बेच रहा है। और सौ की चीज को चालीस के लाभ पर बेचेगा तो कितने में बेचेगा भाई, वो एक सौ चालीस में बेचेगा, एक सौ चालीस परसेंट में बेचेगा। और यहाँ कितने बेच रहा है, वो सात सौ रुपये में बेच रहा है, तो एक सौ चालीस परसेंट की वैल्यू सात सौ के बराबर हो जाएगी। एक सौ चालीस परसेंट बराबर सात सौ। आपको निकालना है क्रय मूल्य, मतलब सौ परसेंट का मान। तो कैसे निकालेंगे, सात सौ डिवाइडेड बाई कितना, एक सौ चालीस गुने सौ, सौ परसेंट का मान निकालना, सौ से गुना, बस खत्म हो जाएगा प्रश्न। जीरो से जीरो कटेगा, चौदह से सत्तर कटेगा पांच बार में, पांच का गुना सौ से कर दो पांच सौ, ये आपका सौ परसेंट का मान आ गया पांच सौ। पांच सौ है आपके बी ऑप्शन में, ये आपके प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। उम्मीद करूंगा सभी को प्रश्न आसानी से समझ में आ रहे हैं। अब हम देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, एक साइकिल को आठ सौ रुपए में बेचने पर बीस परसेंट की हानि होती है, वह इसे किस मूल्य पर बेचे कि उसे बीस परसेंट का लाभ हो जाए। शानदार प्रश्न। कोई भी चीज है वो सौ परसेंट की रहती है, साइकिल हो, घड़ी हो, कोई भी चीज हो, सौ परसेंट की चीज हो, उसने बीस परसेंट की हानि हो रही है, मतलब बीस परसेंट की हानि पर उसने बेच दिया, बीस की हानि पर उसने बेचा। अच्छा, बीस की हानि पर बेचेगा तो इसका मतलब वो अस्सी परसेंट में बेचेगा। बेच कितनी में रहा है, आठ सौ में, तो अस्सी परसेंट का मान आठ सौ हो जाएगा। इतना क्लियर। क्रय मूल्य कैसे निकालते हैं भाई, अस्सी परसेंट का मान आठ सौ है, आपको सौ परसेंट का मान निकालना है तो आठ सौ डिवाइडेड बाई अस्सी गुने सौ, इससे क्या निकलेगा आपका सौ परसेंट का मान निकल के आ जाएगा। इतना कंफर्म है, सौ परसेंट का मान है ये। अब आपसे कह रहा है कि इसे किस मूल्य पर बेचे कि उसे बीस परसेंट का लाभ हो जाए। भाई ये तो आपका क्रय मूल्य है, इस क्रय मूल्य वाली चीज को वो कितने में बेचेगा कि उसे बीस परसेंट का लाभ हो जाए। अब यहीं पर सॉल्व कर लो भाई, बीस परसेंट का लाभ कब होगा, देखिए ये पूरे सौ परसेंट का मान है। अब सौ परसेंट के मान को वो एक सौ बीस में बेचेगा तभी तो बीस परसेंट का लाभ होगा, तो उसे कितने में बेचना होगा, वो एक सौ बीस में बेचेगा, ठीक है, बट्टे सौ, बस प्रश्न खत्म। सौ से सौ कट गया यहां पर, ठीक है, अस्सी से दस बार में आठ सौ भी कट गया। अब दस का गुना एक सौ बीस से कर दो, दस का गुना एक सौ बीस से कर देंगे, ये कितना हो जाएगा, ये बारह सौ हो जाएगा। बस यही आपका आंसर है, बी ऑप्शन। आई बात समझ में?
अगर वो ये कह दे कि वह उसे कितने बेचे के 40 परसेंट का लाभ हो, तो भाई ये तो 100 परसेंट का मान है, 40 के लाभ की बात करा तो 140 में बेचेगा, तो 140 बट्टे सौ आ जाता, 50 का लाभ तो 150 बट्टे सौ आ जाएगा। तो अब इन प्रश्नों में आपको परेशान नहीं होना है, आसानी से करके आना है। ठीक है दोस्तों, अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, किसी वस्तु को 5 परसेंट हानि पर बेचने की अपेक्षा 10 परसेंट लाभ पर बेचा जाए तो दुकानदार को पचहत्तर रुपया अधिक मिलते हैं, तो वस्तु का क्रय मूल्य कितना है? भाई बहुत ही बढ़िया प्रश्न है, बहुत ही बढ़िया। हमेशा हमेशा के लिए एक चीज मैं आपको याद दूंगा, हमेशा लिख देता हूं पहले तो मैं शब्द यहां पर हमेशा, वैसे तो ये चीज मैंने पहले भी बताई है, फिर से बता रहा हूं हमेशा के लिए कि कोई भी प्रश्न ऐसा हो जिसमें यह बात कह दे कि पांच परसेंट हानि की अपेक्षा दस परसेंट लाभ, दस परसेंट हानि की अपेक्षा पांच परसेंट लाभ, ठीक है, ऐसा प्रश्न कभी भी आ जाए जिसमें यह अपेक्षा नाम का शब्द है, ठीक है, लाभ हानि कुछ भी हो, पांच परसेंट हानि की अपेक्षा दस परसेंट लाभ, या फिर पांच पांच परसेंट हानि की अपेक्षा पांच परसेंट लाभ, या फिर पांच परसेंट हानि की अपेक्षा दो परसेंट लाभ, ऐसा प्रश्न आ जाए अपेक्षा वाला, याद रखना, ऐसा प्रश्न कभी भी आ जाए तो उस प्रश्न में आप करेंगे क्या, जो आपका मूल्य है उसे लिख लीजिए, पचहत्तर रुपया अधिक मिलने लिख लिया, दोनों को जोड़ के डिवाइड कर दो, दस और पांच कितना हो जाएगा भैया पंद्रह, बस प्रश्न खत्म हो गया, प्रश्न खत्म हो गया भाई साहब, कुछ भी नहीं बचा है प्रश्न में। अब अब प्रश्न में कुछ भी नहीं बचा, प्रश्न खत्म, प्रश्न में कुछ नहीं बचा, प्रश्न खत्म, गुने सौ कर देंगे बस, प्रश्न खत्म। पांच बार में पांच सौ खत्म। बताइए खत्म हुआ कि नहीं हुआ? कभी भी इस तरीके का प्रश्न आ जाए, हमेशा हमेशा के लिए बता रहा हूं, जो अधिक वाला मूल्य है उसे लिख के दोनों को जोड़ के डिवाइड कर दो, बस आंसर आ गया। गुने सौ तो करते ही है भाई, आपको पता है। ठीक है, क्रय मूल्य निकालना है ना, क्रय मूल्य कितना है, तो क्रय मूल्य के लिए सौ से तो गुना करना ही है आपको। ये शब्द हमेशा आपके दिमाग में रहने चाहिए कि क्रय मूल्य का मान सौ परसेंट होता है, तो सौ से तो गुना करना ही करना है। बात क्लियर हो गई। अब देखेंगे हम अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, एक सौ पचास रुपए में दूध खरीदा गया, उसे कितने रुपए में बेचा जाए कि बीस परसेंट लाभ हो? भाई एक सौ पचास रुपए में दूध खरीदा गया, कितने में बेचा जाए कि बीस परसेंट का लाभ हो? भाई ये तो हमारा कॉस्ट प्राइस है ना, एक सौ पचास में हमने खरीदा, ये तो कॉस्ट प्राइस हो गया, सौ परसेंट का मान हो गया। अब सौ परसेंट की चीज को एक सौ बीस में बेचेंगे तभी तो बीस परसेंट का लाभ होगा, ये हमारा सेलिंग प्राइस हो गया। ये कॉस्ट प्राइस सौ परसेंट, सौ परसेंट की चीज को एक सौ बीस में बेचेंगे तभी तो बीस परसेंट का लाभ होगा, तो एक सौ बीस में हमने बेचा, बटे में कितना सौ। भाई दो जीरो से आपके दो जीरो कट गए, पंद्रह का गुना बारह से कर दो, एक सौ अस्सी आपका सही जवाब, मतलब बी ऑप्शन इस बार आपका सही जवाब हो गया। ठीक है, आसानी से समझ में आ गया। अब देखेंगे हम अगला प्रश्न।
अगला प्रश्न है, एक व्यक्ति किसी वस्तु को 10 परसेंट नुकसान के साथ नब्बे रुपए में बेचता है तो उसे वस्तु का क्रय मूल्य है। सौ परसेंट का मान पूछ रहा है। कोई भी वस्तु होती है आपको अच्छे से मालूम है उसका मान सौ परसेंट होता है। अब उसने क्या किया, दस परसेंट के नुकसान पर बेचा, सौ परसेंट की चीज को दस परसेंट के नुकसान पर। नुकसान का मतलब क्या है, हानि है। तो इसका मतलब सौ की चीज को दस के नुकसान पर बेच रहा है, तो इसका मतलब वो नब्बे परसेंट में बेच रहा है। और यहां कितने बेच रहा है, नब्बे रुपए में बेच रहा है, तो नब्बे परसेंट का मान ये नब्बे रुपए के बराबर हो जाएगा। नब्बे परसेंट का मान नब्बे रुपए के बराबर। आपको क्रय मूल्य निकालना है, क्रय मूल्य मतलब सौ परसेंट का मान, तो कैसे निकालेंगे, नब्बे डिवाइडेड बाई नब्बे, सौ परसेंट का मान निकालना सौ से गुना, नब्बे से नब्बे कट गया, सौ परसेंट का मान कितना बचा, सौ ही बचा। ये आपके प्रश्न का सही जवाब है, सौ। बी ऑप्शन सही हो गया। तो क्या करना है दोस्तों, हमेशा की तरह वीडियो को शेयर करना है। जीडी का एग्जाम बहुत सारे बच्चे देंगे, सभी की हेल्प कीजिए, ठीक है दोस्तों। और क्या करना, लाइक कमेंट, ठीक है, लाइक कमेंट। रेगुलर वीडियोस देखते रहिए। GROUP - D की तैयारी कर रहे हैं, जीडी की तैयारी कर रहे हैं, रेगुलर वीडियोस देखते रहिए, तैयारी अच्छे से होगी, ठीक है दोस्तों। वीडियो के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।